उन पर चुनाव
लेकिन संघ तो सब जगह जा रहा है बीजेपी की मदद में।
संघ तो पूरा बीजेपी के लिए हंड्रेड परसेंट लगा हुआ है।
देख, देवेंद्र फडणवीस के शब्द सर गौर देने करने लायक है, अंग्रेजी में है।
जी
उन्होंने कहा संघ हमारा पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन है और इस बार हमने उनसे और इस परिवार के सभी संगठनों से रिक्वेस्ट की थी कि ये जो अल्ट्रा लेफ्टिस्ट और एनार्किस्ट लोगों ने लोकसभा चुनाव में जो भ्रम फैलाया है, इसको दूर करने के लिए हमें आपकी मदद की जरूरत है, हमारी मदद कीजिए।
जी,
क्लियर है बिल्कुल लाइन।
ये बयान तो नड्डा साहब से बिल्कुल उलट है वैसे।
हाँ हाँ इसमें तो नहीं, और नड्डा जी का बयान ऐसा नहीं था कि किसी डिजाइन के तहत, और ये माना भी नहीं जा सकता कि नड्डा बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष थे।
एनीवे अब वो कहानी भी चलिए हो गई।
हाँ, तो उसमें नहीं, लेकिन देवेंद्र फडणवीस की अगर बात करें या महाराष्ट्र की बात करें सौरभ, तो महाराष्ट्र ही नहीं झारखंड भी आरएसएस ही चुनाव लड़ रहा है।
हाँ, दोनों दोनों राज्य
हाँ, उसमें कहीं कोई दो राय नहीं। और आरएसएस ही तो
किस लिहाज से, मतलब क्या ग्राउंड पर क्या कैसी प्रेजेंस है?
उसमें दो चीज़ होता है। एक तो ये कि आरएसएस के वर्कर कितना एक्टिवली पार्टिसिपेट कर रहे हैं नीचे तक लेवल पे। दूसरी चीज़ कि अगर नीचे किसी बात को लेके कोई निराशा है, नाराज़गी है, इस तरह की चीज़ें हैं, तो वो विरोध तो किसी भी हाल में नहीं करते, निष्क्रिय हो जाते हैं। फिर इस बार निष्क्रियता बिल्कुल नहीं है। जैसे पहले महाराष्ट्र की अगर आप बात कर लें तो संघ के तीसरे नंबर के व्यक्ति ओवरऑल जो महाराष्ट्र में बीजेपी का इलेक्शन वॉर रूम है उसका सुपरविजन कर रहे हैं। ऐसा नहीं है कि वो लगातार मुंबई में ही कैंप कर रहे हैं, बीच में अपने दूसरे काम भी देख रहे हैं, लेकिन उनके सुपरविजन में ही हो रहा है ये। ऊपर से लेकर नीचे तक एक एक अपडेट उनको डेली दिया जाता है। उससे आप समझ सकते हैं कि अगर आरएसएस के कार्यकर्ता इस कदर जुड़े हुए हों कि पूरी कमान जो इलेक्शन मशीनरी की जो पूरी कमांड है, जो वॉर सेंटर जिसे कहते हैं, उसका सुपरविजन संघ के हाथ में हो, तो उससे आप समझ लीजिए इंटेंसिटी। और संघ चाहेगा भी नहीं कि अगले साल सौ साल पूरा हो रहा है, महाराष्ट्र से उसकी शुरुआत हुई थी, और उस स्टेट में अगर हार हो जाए तो सीधे सीधे उस विचारधारा के लिए एक बड़ा सवाल खड़ा हो जाएगा। तो वो ये चाहते हैं कि जो अगला ग्लोरियस हंड्रेड ईयर्स मनाना है उसमें महाराष्ट्र में बीजेपी की सरकार रहे। और लोकसभा चुनाव के बाद ये भी समझ में आ गया संघ के लोगों को भी कि अगर अपनी सरकार से किसी भी रूप में आप थोड़ा भी निष्क्रियता दिखाएंगे तो उसका दुष्परिणाम बहुत बड़ा हो सकता है। क्योंकि भाई जितनी चीज़ें आपकी विचारधारा की थी आपकी सरकार नहीं पूरी की हैं, तो किसी बात को लेकर अगर आप थोड़ी भी निष्क्रियता दिखाएंगे तो उसका दुष्परिणाम 400 से 240 पे आ सकता है।
वो तो, वो तो पूरी की।
वो बात संघ के स्वयंसेवकों को समझ में आ गई। और झारखंड भी आप जैसे हिमंत बिस्वा सरमा, शिवराज सिंह चौहान, इन लोगों का जितना एक्टिवनेस आप देख रहे हैं, उनका बोलना, उनका सब कुछ करना, वो सब संघ की सहमति से हो रहा है, संघ के कहने पे हो रहा है।
अच्छा, समीर जी कुछ बोल रहे थे इसमें।
देखिए, अगर हम महाराष्ट्र को अगर संघ की दृष्टि से देखा जाए तो चार एक चार भागों में बांटा हुआ है। चार भाग है, एक देवगिरी है, एक विदर्भ है, एक पश्चिम महाराष्ट्र है और कोंकण है। ये चार क्षेत्र महाराष्ट्र के आते हैं। चारों क्षेत्रों को दो सौ अट्ठासी सीटों के अंदर डिस्ट्रीब्यूट कर दिया गया है पूरी तरीके से, और हर विधानसभा के ऊपर तीन संघ के प्रचारक, मतलब संघ के कार्यकर्ता जो है वो पूर्णकालीन प्रचारक उसके ऊपर ध्यान दे रहे हैं। और अतुल जी में एक संघ के बड़े पदाधिकारी राष्ट्रीय स्तर के सर कारवाह उनको तो पूरी पूर्णकालीन डेप्यूट कर दिया गया महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव के लिए।
वो पूरा ही देख रहे हैं।
वो पूरा तरीके से जो चुनाव प्रभारी भूपेन्द्र यादव और सह प्रभारी जो है अनिल वैष्णव, उनके साथ पूरे महाराष्ट्र के दो सौ अट्ठासी सीटों का संघ और भाजपा के साथ कोऑर्डिनेशन कैसा हो, इस पर काम कर रहा है। और एक विधानसभा पे अगर संघ के तीन प्रचारक पूरी तरीके से डेप्यूट कर दी गए, अनुशासित संगठन वहां पर जमीनी स्तर पर काम कर रहे हैं, तो ये बता रहा है कि संघ जमीनी स्तर पर कैसे का, काम कर रहा है। और संघ इस बात पे पूरा फोकस कर रहा है कि अपने जो वोटर्स है मतदान के दिन वो हंड्रेड परसेंट वोटिंग के लिए निकले, तो उसके लिए अलग जमीनी स्तर पर काम किया जा रहा है। तो वोटिंग भी पूरी बढ़ाई जाए, अपने जो वोटर्स है उनको इन्फ्लुएंस किया जाए। और ये जो नाराजगी है कि भाई गठबंधन हो गया है इसके कारण हम वोटिंग नहीं करेंगे और अजित पवार को साथ में लिया जाए, पार्टी संघ का कहना है कि भाई ये सब बात की बात है, पहले सरकार में आना है, सत्ता में भारतीय जनता पार्टी को लेने आना है।
ठीक,
तो संघ जिस तरह के जमीनी स्तर पर काम कर रहा है, ये इस बार बड़ा अद्भुत वहां पर देखने को मिल रहा है।
एक बहुत छोटी सी चीज़ आपको सिर्फ ऐड कर दूं कि उससे, हालांकि वो इस महाराष्ट्र से झारखंड से जुड़ा हुआ नहीं है, लेकिन आपको समझ में आ जाएगा कि संघ कैसे एक्टिव अगर होता है तो क्या करता है। जैसे दिल्ली को लेकर परसों संघ के एक बड़े व्यक्ति और बीजेपी की बैठक हुई और पच्चीस हज़ार बैठकें करने जा रहे हैं, छोटी बड़ी बैठकें ये लोग करने जा रहे हैं अगले कुछ दिल्ली दिल्ली के लिए।
दिल्ली दिल्ली में।
तो ये कार्यशैली होती है।
और अतुल लिमये और जो अतुल लिमये का जिक्र किया समीर जी ने, अतुल लिमये और देवेंद्र फडणवीस सिंक में, वो दोनों इस इलेक्शन को देख रहे हैं।
वॉर रूम वही देख रहा है,
मतलब भूपेंद्र जी और वो तो वहाँ पर प्रभारी हैं, लेकिन देवेंद्र फडणवीस और अतुल लिमये एक सिंक में है और वो पूरी स्ट्रेटेजी को तय। तो इस इलेक्शन को वही कर रहा हूँ, इसलिए कह रहा हूँ कि महाराष्ट्र के और झारखंड के चुनाव को संघ के नजरिए से भी देखना चाहिए।
जो वॉर रूम मैंने बताया आपको वही कर रहा है।
हम पॉलिटिकल लड़ाई की तरह से देख रहे हैं उसको।
अच्छा, दो छोटे छोटे बयान उनकी बात हम कर लें। देवेंद्र फडणवीस से सवाल हुआ क्या शिवसेना के साथ आप दोबारा कभी जा सकते हैं, मतलब uddhav thackeray के साथ, तो उन्होंने कहा 2019 में जो हो गया, उद्धव thackeray ने उनके साथ जाके सरकार बना ली, तो उसके बाद तो मुझे किसी चीज पर हैरानी नहीं होगी और किसी भी चीज को मैं असंभव नहीं कहूंगा, लेकिन हमें इस वक्त अभी ये होने नहीं जा रहा और चुनाव के बाद हमें जरूरत नहीं पड़ेगी। अब इसको आप कैसे रीड कर रहे हैं बताइए हर्षवर्धन जी।
नहीं, बड़ा स्पष्ट है इस वक्त अगर देवेंद्र फडणवीस कोई भी और ऐसी बात करते तो शायद वो कार्यकर्ताओं में भ्रम करता। और अभी दोनों बड़े स्पष्ट हैं। भारतीय जनता पार्टी के लिए जो ये सारी रणनीति की बात हुई संघ की, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ बड़े स्पष्ट तौर पर अपने स्वयंसेवकों से एक लाइन की जो बात कह रहा है कि आप आज ये कह रहे हैं कि अजीत पवार लोकसभा चुनाव में नहीं चले, लेकिन अगर भारतीय जनता पार्टी की स्थिति मजबूत होती तो क्या ये स्थिति होती? नहीं होती। तो बेहतर यह है कि आप अपने वाले को मजबूत करने पर चलिए और रणनीतिक तौर पर यह है कि हमें अपना जो आंकड़ा है 2014 के आंकड़े के आसपास या उससे ऊपर ले जाना है। 2014 में भाजपा अकेले लड़कर 122 सीटें हासिल करने में कामयाब रही थी।
बाईस
देवेंद्र फडणवीस इस चुनाव के दौरान इंटरव्यू में, सभाओं में जिस तरह से संघ का नाम ले रहे हैं, वो एक जो जाने अनजाने 2024 के लोकसभा चुनाव के बाद, चाहे वो बयान कह लीजिए, अनइंटेंशनल कह लीजिए, इंटेंशनल कह लीजिए, लेकिन एक ऊपर से नीचे तक स्वयंसेवकों के मन में पीड़ा थी। महाराष्ट्र में वो पीड़ा थोड़ी ज्यादा बड़ी हो जाती है क्योंकि ढेर सारे वरिष्ठ प्रचारक वहीं के हैं, तो वो एक वजह बनती है।
जी।
अब ये uddhav thackeray की जहां तक बात रही, उनके खिलाफ बहुत तीखा कभी कोई नहीं बोलना चाहेगा क्योंकि हर कोई जानता है जो एक बयान दिया था देवेंद्र फडणवीस ने, वो याद रखना चाहिए, अजीत पवार हमारे रणनीतिक हैं।
हम्म।
और आप लोगों ने अभी कहा कि अब तो एक परिवार हो गए, तो परिवार तो इनके साथ नहीं है।
ये सिर्फ रणनीतिक गठजोड़ है। परिवार तो तब होता है जब विचार एक हो, विचार तो उधर ही है।
परिवार आज भी uddhav thackeray ही है, मतलब भले ही।
अगर होंगे नाराज परिवार है, लेकिन परिवार तो वही।
अच्छा ठीक है सर, कल
एक चुनाव से पहले तो ये बात कह नहीं सकते ना देवेंद्र फडणवीस आएंगे कि नहीं आएंगे।
पर उन्होंने कहा मैं किसी किसी कुछ किसी चीज को असंभव नहीं कहूंगा।
नहीं, लेकिन बीजेपी और संघ को तो घर वापसी सबसे बड़ा कोर विषय है।
<laughs> तो uddhav thackeray के घर वापस।
अब अपना आदमी तो अपना आदमी तो
अच्छा, कल, कल चर्चा यहाँ ये हो रही थी सर कि वो अडानी जी उस मीटिंग में थे कि नहीं, अजीत पवार ने जिसका जिक्र किया कि हम sharad pawar जी पांच बार हम सब लोगों के साथ अमित शाह जी से मुलाकात बीजेपी वालों से किए थे 2019 के रिजल्ट आने के बाद, जब uddhav thackeray उधर दूसरी तरफ प्रयास कर रहे थे सरकार बनाने के। sharad pawar जी ने कहा ये बात सही है कि वो दिल्ली में मीटिंग हुई थी, अडानी जी के घर पर मीटिंग हुई थी, मैं उसमें था, लेकिन मुझे मेरे साथी जो हैं ये कह के ले गए थे कि हमारे ऊपर बहुत केस कर दिए हैं केंद्र सरकार ने और हमें ये कहा जा रहा है कि तुम इधर आ जाओ तो तुम्हारा ये संकट दूर हो जाएगा।
घर पर
तो मैंने कहा कि मैं भरोसा नहीं कर सकता इस बात पर जो भी तुमसे ये आश्वासन तुम्हें दे रहा है, लेकिन फिर भी मैं उनके दबाव में चला गया। ये उनका कहना है। और अडानी पर उन्होंने कहा कि अडानी जी ने केवल जगह मुहैया कराई थी, उनका घर था, वो होस्ट थे, मीटिंग में वो शामिल नहीं थे।
sharad pawar जी का इसी से
और राहुल गांधी पूछ रहे हैं कल सभा में, बताओ अडानी के साथ मीटिंग क्यों किए थे?
अच्छा, लेकिन एक लाइन विजय सर आगे बताएं तो sharad pawar जी को अडानी पर भरोसा है, मतलब
जी।
है वो तो कह रहे हैं वो, वो होस्ट थे।
मैं यही तो कह रहा हूं कि वो कह रहे हैं कि उन पर भरोसा नहीं है, लेकिन गौतम अडानी पे फिर sharad pawar का भरोसा, तो राहुल गांधी को फोन करके पूछ लेना चाहिए ना, इधर क्यों सवाल पूछ रहे हो?
मैं तो हैरान हूं, राहुल गांधी ने कल ही पूछा है ये कि बताइए आप लोग अडानी के साथ मीटिंग में थे कि नहीं, मतलब अडानी थे कि नहीं मीटिंग में, तो वो sharad pawar जी से पूछ लें, वो तो बता रहे हैं।
किससे पूछ रहे? sharad pawar जी से ही पूछ लेना सीधे।
नहीं, हाँ, वो तो सीधे उनसे पूछ लें।
हाँ, पूछ सकते हैं, लेकिन इसमें एक रेफरेंस और मैं अभी कल परसों ही उस पर स्टडी कर रहा था, sharad pawar जी का कुछ इसी पूरे इशू पर जो बैठक भारतीय जनता पार्टी के साथ एनसीपी के जाने पर जो एक पूरी स्टडी मैं देख रहा था, जो पूरा डेवलपमेंट हुआ, उसमें sharad pawar जी ने कहा, मतलब, और वो औपचारिक बात है, मतलब अनऑफिशियल नहीं है, औपचारिक तौर पर उन्होंने कहा कि मैंने अजीत, जब ये चल रहा था सारा झगड़ा हुआ, एक तो अजीत पवार वहाँ चले गए फिर वापस आ गए, उसके बाद मैंने अजीत पवार और प्रफुल्ल पटेल को कहा था कि वो बीजेपी के साथ बातचीत करके देखें, लेकिन उस समय मैं ये बातचीत कर रहा था, लेकिन वो इसलिए कि मान लो ख़त्म ही हो जाए, ये मतलब नहीं था कि हमारी प्रायोरिटी बीजेपी के साथ जाने की है, लेकिन उस ऑप्शन को हम खुला रख रहे थे।
जी। हम्म,
और अजीत पवार को और उद्धव क्या नाम है इनका,
प्रफुल्ल पटेल को
प्रफुल्ल पटेल को मैंने कहा था कि वो वहां जाएं, और वो मेरे कहने पर वहां पर बात कर रहे थे।
जाओ मिलो।
और ये भी बात उन्होंने उस रेफरेंस में कही थी कि ये गेस्ट हाउस था, घर नहीं है जो अडानी जी का, हो सकता है घर हो उसमें, हाँ आजकल घर कहा जा रहा है कि उसमें
अब हम्म, अब आजकल घर कहा जा रहा है, देवेंद्र ने कंफर्म किया था कल शायद इस बात को कि वो घर कर, हाँ
हाँ, मैंने बताया था। हाँ, उनके कहने से पहले हमने बताया था कि दिल्ली में ही पहली बैठक हुई थी और लुटियंस दिल्ली में ही वो जगह है
कि वो, वो बैठक वहां पर, हाँ वो पहली बैठक वहां पर हुई थी और उसमें sharad pawar जी भी थे
ठीक है सर,
और रात का समय था,
और सभी लोग थे।
रात का भी सर।
रात में लगभग 10 बजे वो बैठक शुरू हुई थी और 3 घंटे लगभग बैठक चली थी वो।